जैहिन प्यारे बच्चों, Welcome to भारतवस Classes, कैसे हो बच्चों आप सभी आसा करता हूँ, आप सभी अच्छे होंगे, स्वास्त होंगे प्यारे बच्चों, आज हम लोग कच्छा तीन, रोच्च गनित पाठ पुस्तक में पाठ तीन को परारम करेंगे, पाठ तीन का नाम है जोड़, तो आप लोग पैंसिल निकाल लिजें, और इसे अची प्रकार से समझते हैं, फिर आप लोग इसे नोट भी किजिएगा तो पच्चों, आप सभी के पाठ पुस्तक पर प्रतम पिडिस्ट में यहां दे रखा है, कि यहां पे कुछ पिक्चर बने हुए, जिसे आप पतंग बना हुआ होगा, यहां कलम बना हुआ होगा और यहां पैंसिल, फिर इधर किताब, गेंट और उसके नीचे रबड बना पांच रुपए, किताब का दामें 20 रुपए, गेंट का दामें 40 रुपए, रबड का दामें 3 रुपए, फिर यहां पे लिख रखा है, इन वस्तूओं का मुल्य बताईए, फर्स्ट में हैं, दो कलम तथा एक पैंसिल का मुल्य, कितना होगा, तो सबसे पहले यहां पे द रखा है कलम, कलम कितना है, दो है, एक कलम का दामें 25 रुपए, दो कलम है, तो दो बार लिएंगे 25 रुपए, और फिर 25 रुपए, दो कलम का मुल्य यहां लिखा हमने, फिर तथा, तथा का मतलब है, इन दोनों को जोड देना है, तो जोड यहां पे दिया है, यहां पे भी जोड़ देंगे एक पैंसिल का मुल कितना है पांच रुपए हमने लिखा अब इन तीनों को जोड़ देना है तो जोड़ेंगे कैसे यहां पे देखिए पच्चीस और पच्चीस पच्चीस कितने हुए है 25 25 होता है 50 कितने होते हैं 50 अभी मैं आप सभी को मौकिक तोर पे समझा दे रहा हूं क्योंकि यह प्रश्ण आपको मौकिक तोर पे समझना है फिर आगे के प्रश्णों में आप सभी को एक दम basic से जोड़ समझाओंगा इसलिए बच्छो इन प्रश्ण को आप अच्छे से नो 25 रुपए यहां पे लिख देगे अब देखे, दूसरा फ्रस्थियार देख रखा है बच्चों एक पतंग पतंग कहां पे है रख सब से उपर है पतंग का दाम है, 10 रुपए यहां लिखेंगे 10 रुपए फिर जोड देंगे कलम कलम का दाम कितना है कलम का दामे 25 रुपए तो यहाँ दो कलम है एक कलम का दामे 25 रुपए दो कलम को कितना होगा 25 रुपचीस हमने पढ़ा भी 25-25 कितने होते हैं 50 तो यहाँ पे होगा 50 तो 10 रुपए होगा पतंग का और इसका होगा 50 रुपए तो 50 और 10 कितने हो गए 50 और 10 60 रूपए यहां पर कुल होंगे 60 रूपए उसके बाद अगला प्रशने बच्चों दो गेंद एक गेंद का दाम है 40 रूपए तो दो गेंद का 40 और 40 80 रूपए होंगे तीन पेंसिल एक पेंसिल का दाम है 5 रूपए तो तीन पेंसिल का 5 10 15 15 होगा तो यहां पर कितना होता है कुल है 80 रूपए होगे गेंद के और 15 रूपए होगे पेंसिल के 80 और 10 90 और 5 95 95 रूपए कुल हो जाएगा ठीक है इसी परकार करना है आप अभी लिख लिजिए समझाओंगा यहां पर अगला प्रस्न है एक पुस्तक तथा दो रबबड का मुल्य एक पुस्तक का दाम कितना है पुस्तक यानि किताब यहां पर देखे किताब मैंने लिख रख्या यहां पर फिगर भी बना हुआ होगा आप सभी के बुक में तो यहां पर एक पुस्तक यानि किताब, एक किताब का मुल्य 20 रुपए है, तो 20 यहां लिखेंगे, दो रबबड का मुल्य, तो रबबड कहां कहां, यहां सबसे नीचे है, एक रबबड का है 3, तो दो रबबड का 3 और 3 6 हो जाएगा, तो 20 रुपे किताब के 6 रुपे रबड़ के 20 और 6 26 रुपे 26 लिख देंगे आगे प्रशन है दो पेंसिल तथा दो कलम का मुल्य दो पेंसिल एक पेंसिल का दाम है 5 रुपे तो दो पेंसिल के कितने होगे 5 और 5 दस रुपे होगे दो कलम, एक कलम का दाम है डूब का 25 रूपै तो दो कलम के कितने होगे 25 रूपै लिखने खिर दो पेंसिल के हो गएING 10 चलम के हो गएं 50 50 रूपै जाट रूपै अगला परशन है बच्चों एक पुस्तक दो कलम तदंथा तीन पेंसिल का मुल्य तो सबसे पहले पुस्ता कमूल लिखे पुस्ता कमूल है 20 ₂ 20 ₂ रिक देंगे दो कलम है एक कलम का डाम है 25 तो दो कलम का 25 य सब 10 पंस्तार पंसील 55an पंदरा सोरी एक पेंसिल का दाम है पांच तो तीन पेंसिल का पांच दस पंदरा पंदरा हो जाएंगे तो टोटल कितने हो गें पचास और बीश पचास साथ सतर और यां पंदरा पचासी दो रबड एक पतंग तथा तीन गेंद का मुल्य तो रबड रबड का दाम है तीन रुपए दो है तो तीन और तीन छे छे रुपए हो गए एक पतंग एक पतंग का दाम है दस रुपए दस रुपए लिखेंगे तीन गेंद तो गेंद का दाम है चालिस रुपए औ और गेंद है टोटल तीन तो चालीज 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 असी और चालीज एक सुबीस टोटल करेंगे एक सुबीस और दस एक सुटीस और छे 136 रुपए यह आपको लिख लेना है चलीज अब हम लोग करते हैं एकदम बेसिक वाला जोड उसमें आप सभी को अच्छे से करना है तो आपके प्रिष्ट संक्या 31 में दे रखा है कि जोड़िये और यहां पे सबसे पहले है चुबीस और पंदरा इसे हमें जोड़ना है तो सबस्धे पहले यहां पे प्रसंद लिख लेंगे चुबीस और पंदरा को ठीक है उसे अच्छे से जोड़ना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं जोड़ें कैसे बच्छों सबसे पहले हमने लिखा 24 और उन पंदरा ठीक है अब देखे सबसे पहले आपको इधरब काई के अं किस लिए एक दो तीन चार अब यहां कितना है पांच तो इधर पांच टो लाइन किस लेंगे एक दो तीन चार पांच किछ लिए हमने अब इन को इन सभी को गिनी है कितना हो गए टोटल लाइन एक दो 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 कुतने हो गए? 9, यहां लिख देंगे 9 Clear अब आगे में हैं, यहां पर है 2 तो इधर 2 लाइन कीचिए 1, 2, फिर यहां नीचे है 1 एक लाइन कीचिएंगे अब सब ही लाइन को गिनेंगे 1, 2, 3, कितने हो गए? 3 हो गए, तो यहां लिख देंगे नीचे में, 3 ठीक है, इसी परकार दूसरा पुक्ष्णिया दे रख रहा है आपको सामने 37 और 52 इन्हें जोड़ना है, तो कैसे करेंगे? सेम इसी तरह, पहले इधर लाइन कीचिएंगे, 7 हैं यहां पर हिकाई का, इन दोनों का हिकाई का अंक है, 7 7 यहां, 7 यहां, 2 यहां पर 7 लाइन कीचिएंगे 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 यहां है 2, तो 2 लाइन कीचिएंगे अब सभी को गिनेंगे 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 8, 9 9 हो गए, 9 लिख देंगे यहां पर है 3 तो इधर 3 लाइन कीचिएंगे 1, 2, 3 अब यहां 5 हैं तो 5 लाइन कीचिएंगे 1, 2, 3, 4, 5 अब सभी को गिनेंगे यहां पर हो गए 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 हो गए यहां कितना लिखेंगे यहां लिखेंगे 8 तो यह प्रस्ण कर लिया हमने तो शुरूर में यहां कितना आया था यहां आया था 5 और 4 यहां आया था 9 9 लिखेंगे और इधर 3 तो इसी प्रकास से हम सभी प्रस्ण को लाइन कीचिए कर लेंगे अब देखें यहां पर कितना है बच्चों यहां पर है 4 और यहां है 3 तो चार के बाद हमें 3 तक जाना है देखें 4, 5, 6, 7 तो यहां होगे 7 और इधर 6, 7, 8, 9 यानि 9 और 7 ऐसे लिख लेंगे आपको लाइन कीच के लिखना है मैं यहां पर बता दे रहा हूं यहां पर कितना होगा यहां पर होगा इधर से करेंगे 7 और 2, 9 और यहां पर 5 और 2, 7 7, 9 फिर इधर होगा 6, 6, 6, 7, 8, 9 9 लिख देंगे 96 ऐसे आपको कर लेना है फिर अगला परस्ण है इन्हें भी जोड़िए अब इसे किस परकार जोड़ना है जिसे 23 और 13 लिख रखा है बाइसे 23 और 13 को लिख लेते हैं तीक है 23 और 13 तो हमें कैसे लिखना है परस्ण परस्ण लिख रखा ऐसे 23 और 13 ऐसे लिख रखा है 23 और 13 ऐसे लिख लेना है आपको तीक है आप इ qualche और कि देंगे कितना है 3, 1, 2, 3 इधाले 3 1, 2, 3, 12, 3 चार पांथ च्छे लिख देंगे यहाँ पे दो 1-2 यहाँ 1200 तीन तीन लिख देंगे ठीक है यहाँ कितना अया 36 आया है तो यहाँ पे किया लिख देंगे равめて लिख देंगे 36 ऐसे करके लिख दिया हमने फिर इसी परकार इसे करना है तो इसी तरह आप लोग इसे करोगे तो यहां पर आएगा 25 कितना आएगा यहां आएगा 25 फिट ताइटीस और 22 इसे जोड़ोगे तो इसी परकार यहां पर आएगा आपका 55 चोबिस और 30 इसे जोड़ेंगे तो यहां पर आएगा 54 चाथीस और 22 इसे जोड़ेंगे तो आएगा 58 और यहाँ पर 26 और 23 यह से जोड़ेंगे तो आएगा 69 तीक है यह आपको जोड लेना है चिप्रकार से और answer मिला लेना है चलिए अगला प्रशन को करते हैं तो अगला प्रशन यहाँ पर दे रखा है बच्चों हासिल का जोड हासिल का जोड कैसे करते हैं सबसे पहले आप लोग समझ लो सेसे यह तो प्रशन एजी है या हासिल कर नहीं है तो यहाँ पर है जीरो नीचे है पांच तो जीरो और पांच जीरो का मतलब है कोई नहीं तो जीरो और पांच कितना होगा पांच होगा यहाँ पर है चार और चार तो चार और चार हो गए आठ आ yeak 9 अब कितने होगे टोटल 9 10 11 लिखेंगे एक इधर लिखेंगे कि यहाँ पर कभी भी दो अंक नहीं लिखते हैं यहाँ पर 14 है तो 14 का 4 एक बच्चा एक को इन संख्या के उपर लिखेंगे फिर से 14 का 4 और हाथ में एक यानि हाथ वाला संख्या दहाई संख्या के उपर लिखेंगे तो यहाँ पर कितने होगे? चार, पांच, छे, साथ और एक आठ लिखेंगे ठीक है? इसी पर का इसमें है साथ तो साथ ड्रो करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ यहाँ पर है चार तो एक, दो, तीन, चार सभी को गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ 8, 9, 10, 11 11, 11 का क्या लिखेंगे यहाँ पे सिर्फ लिखेंगे 1 और 1 कहां लिखेंगे 1 इसके उपर लिख देंगे 1, तो कितना हो गया टोटल, 6 और 1, 7 7 और 7, 14 14 लिख देंगे 41 एंसर हो जाएगा किसी परकार इसमें करेंगे तो इसमें तो कुछ नई समेजी है 0 और 8 तो 0 और 8 कितने हो गया और इधर 8 और 7, 8 और 7 कितने हो गया 15, तो 15 लिख देंगे, ठीक इसी परकार हमें सभी प्रस्णों को कर लेना है 6 और 4 6 और 4 कितने हो गया, 10 तो 10 कहां लिखेंगे, सुनिय 9 9, 10 का सुनिय लिखा हमने और जो 1 बचा, 1 उपर लिख देंगे 9 और 1, 10 यहाँ पर जोड़ेंगे, 9 और 1, 10 और 3, 13 लिख देना है 6 और 4, 10 10 का सुनिय, हाथ में 1 एक उपर लिखेंगे 8 और यहाँ 8 और 8, 16 16 लिखेंगे फिर से यहाँ पर 8 और 7 8 और 7, 15 15 के 5 एक बचा, एक को इसके उपर लिखना है फिर 8 और यहाँ पर 8 8 और 8 केतने होगे? 15 और सुनिय, 8 और 8 16 16 लिख देना है यहाँ पर 5 और 8 8 और 5, 8, 5, 13 तीन, 8 में एक, एक यहाँ लिखेंगे 9 और एक, 10 10 और 8, 18 18 लिख देना है यहाँ है 9 और 9 9, 9, 18 18 का 8 हाथ में 1 एक को यहाँ पर लिखेंगे 7 और यहाँ पर सुनि सुन को नहीं लेना है 7 और 1, 8 8 हो गया 0 और 0 0 लिखेंगे 6 और 5 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 हो गया तो इसे हमें बना लेना है यह काफी इसी है अप लोग चाहो तो ऐसे कर सकते हो अगर इसे नहीं आ रहा है तो आप लोग लाइन कीच के अराम से कर सकते हैं जिसे मैंने इन दोनों परशनों में आपको समझाया है तो यह थे दो अंको वाले जोड़ हासिल के और बिना हासिल के दोनों को समझा इस परशन को हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में तीन अंको वाले फिर हासिल वाले तो आसा करता हूँ कि आप सभी को परशन समझ में आये होंगे वीडियो से लगी कि वीडियो को लाइक से जरूर कीज़ेगा भारत्योस क्लासेस को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा थैंक यू बच्चो